चैशी किष्णा गितादा मौना इन क्लासेज में स्वागत है आज आपन क्लास 12 का चैप्टर नमबर 13 सदिश के बारे में अधियन करेंगे इससे पहले हमें सदिश की जोड बाकी मापांग याद करने और तिक कोजे और दिक अनुपतों के बारे में हम पिछले वीडियो में अधियन कर चुके आज हम इससे समंधित प्रशनावली के जो आपके उधारन है उन उधारन को करते वे आगे प्रशनावली के प्रशनावली को हल करेंगे देखे आपके शदी से संबंदी जो प्रश्णावली है और जो इसके उधारन है उनको अपना भी देखते हैं देखे इसका पहला उधारन क्या कह रहा है कि देखे उधारन नमबर एक शदीश क्या दे रखा है आपको कह रहा है आपका शदीश दे रखा है आपको कह रहा है प्लस 4J प्लस 3K और तीसरा सदीश दे रखा है C वो कह रहा है आई कैप माइनस 6J माइनस 7K का योगफल ग्याद कीजिए क्या ग्याद कीजिए योगफल इसका मतलब हमें क्या करना है इन तीनों सदीशों को जोड़ना है तो देखे शॉलूशन में हमें कह रहे हैं सदीशों का योगफल तो सदीशों का योगफल क्या लिखेंगे सदीश A प्लस सदीश B प्लस सदीश C तीनों को जोड़ना है इसलिए हमने लिख दिया A, B और C तो सदीश A का मान क्या है आई माइनस 2J प्लस के जोड़ना है इसलिए प्लस कोने भी भी उतारी माइनस 2I प्लस 4J प्लस 3K प्लस प्लस में कोने है C तो C में क्या है I कैप माइनस 6J माइनस 7K तीनों सदीश लिख दिये तीनों सदीशों के मान लिखेंगे अब जोड़ना है I और यहां है 2I 2I मेंसे I गया किता बज़ गया माइनस आई और माइनस आई और प्लस आई क्या होने गया 0I तो यह भी देख लिए ना प्लस आई और प्लस आई 2I और 2I मेंसे माइनस का 2I गया क्या बज़ गया 0J देखें चार देखें माइनस का 6 और माइनस का 2 चेन दो कितो होगे आठ आठ मैंसे किते हैं प्लस के चार के तो बज़ गे माइनस का चार जे क्या बज़ गया माइनस का चार जे अब देखे के तीन और एक चार चार के हैं प्लस के और माइनस के हैं साथ के तो चार और साथ किते बज़ गे माइनस का 3K किसका बज़ गया माइनस का 3K माइनस का 3K यह है आपका उधर नमबर 1 इसी तर देखे उधर नमबर 2 उधर नमबर 2 कह रहा है यदी सदीश A हमें एक सदीश दे रखा है A क्या दे रखा है X I 2 J प्लस Z K क्या दे रखा है X I प्लस 2 J प्लस Z K और B दे रखा है क्या दे रखा है 2 I प्लस Y J प्लस K हो समान है इसका मतलब क्या है सदीश A बराबर सदीश B क्या कह रहा है दोनों सदीश क्या है समान है प्रशन में कह रहा है सदीस A और सदीस B समान है तो X Y Z के बाहन गयाद किये X का मान Y का मान और Z का मान गयाद करना है क्या है सदीस A बराबर सदीस B है इसका मतलब क्या है बराबर कब होगा इसका I कैप उसके I कैप के बराबरो सदीस J का A का J सदीस इस J के बराबरो B के A का K किसके बराबर हो B के K के बराबर हो तो देखें यहां X के बराबर कौन है B में I का I बराबर है तो यहां A X बराबर एक है यहां किता है X बराबर दो यहां J गुना के बराबर है तो J में यहां कौन पड़ा Y Y किसके बराबर होगा 2K अब यहाँ के गुनाक किसके बराबर है के गुनाक के बराबर है यहाँ जड़ यहाँ कौन है एक तो जड़ बराबर कितना हो गया एक मतलब आई का गुनाक आई के बराबर होगा जे का गुनाक जे के बराबर होगा और के का गुनाक के बराबर होगा कब होता है जब दोनों सदीस क्या हो, समान हो, तब I का गुनाक I के बराबर, J का गुनाक J के बराबर, और K का गुनाक K के बराबर हो कोशन उदा नमबर 3, सदीस A, क्या दे रखा है, I केप प्लस 2J केप, सदीस B दे रखा है, 2I केप प्लस J केप तब क्या सदीस A का मापांक बराबर, सदीस B के मापांक के बराबर है, क्या सदीस A का मापांक, सदीस B के मापांक के बराबर है, और क्या सदीस A और B समान है देखिए पहले तहमें चीए मापांग क्या चीए मापांग देखिए किसी भी सदीश का मापांग याद करना है इसका मतलब क्या है अंडरूड आई के गुणा का स्क्वेर जे के गुणा का स्क्वेर और के के गुणा का स्क्वेर यह होता है मापांग क्या होता है आई के गुणा का स्क्वेर जे के गुणा का स्क्वेर और के के गुणा का स्क्वेर का अंडर रूड तो हमें निकालना है ये वला ए तो निकाले है ए I का गुना, यहां कितना I के पास 1 है? 1 का स्क्वेर, 1 J का गुना कौन है? 2 2 का स्क्वेर, 4 K नहीं है अपने पास? I और J है 4 और 1, अंडरूट, 5 देखिए B का मापांक वही I का गुना क्या कौन पढ़ा? 2 2 का स्क्वेर, 4 फिर J के गुना का स्क्वेर, J के पास कौन पढ़ा? 1 1 का स्क्वेर, 1 4 और 1, अंडरूट, 5 4 और 1, अंडरूट, 5 तो दोनों क्या है? मापांक बराबर है लेकिन सदीस समान नहीं है देखिए, मापांक बराबर है मापांक बराबर है लेकिन सदीस समान नहीं है क्यों सदीस समान होने के लिए आई आई के बराबर होता है और जे जे के बराबर होता है यह यह दोनों बराबर नहीं है दोनों बराबर नहीं है तो सदीस समान नहीं है लेकिन इका मापां क्या है समान है उदार नमबर 4, उदार नमबर 4, 4 कह रहा है कि सदिश A दे रखा है आपना, सदिश A, A दे रखा आपका 2I, प्लस 3J, प्लस K, कि अनुदिश मात्रक सदिश क्या निकालना है, मात्रक सदिश, क्या निकालना है, मात्रक सदिश, देखे, मात्रक सदिश की डेफिनेशन होती है, मात्रक सदीश मात्रक सदीश को कहते हैं कैप क्या कहते हैं कैप मात्रक सदीश होता है कैप कैप क्या होगा सदीश बटा मापांक सदीश सदीश में मापांक सदीश का भाग देदो हो क्या आएगा मात्रक सदीश क्या आएगा मात्रक सदीश सदीश में किसके देदो मापांग का भाग हमने निकाले हैं अभी मापांग ये वाले देखो ये कहलाता है मापांग सदीश में मापांग का भाग देदो क्या कहलाता है मात्रक सदीश अब देखे सदीश ए ये पड़ा इसका क्या निकालो मापांग देखे सदी से का मापां, मापांं क्या होता है UNDERabil I के गुना का SQUARE, जे के गुना का SQUARE, के के गुना का SQUARE अब देखें आई का स्क्वेर, आई के गुणा का स्क्वेर, आई कितना पड़ा यहां, दो, तो दो का स्क्वेर, दो दुनी, चा, जे के गुणा का स्क्वेर, जे में कौन पड़ा, तीन, तीन का स्क्वेर, नो, के का गुणा का स्क्वेर, यहां के के गुणा में कौन पड़ 1 i square 1 1 i square 1 अब देखिए 9 1 4 14 कितना है 14 हमें मात्रडव सदीश निकाला है तो हमें सदीश में मापांग का भाघदू सदीश के आपने पास देखें सदीश लिख देए 2y 3j प्लस k मैं मापांग का भाघदू मापां कितना आया अंडरूड 14 तो अपने इसको कैसे लिख सकते हैं देखो दो बटा अंडरूड 14 आई कैप यह मातरक सदीस है जो यह मैं अबलिक रहे हैं वो क्या है मातरक सदीस दो बटा अंडरूड 14 आई कैप तीन बटा अंडरूड 14 जे कैप प्लस एक बटा अंडूड चो उदा के कैप ये कहलाया मात्रक सदीश क्या कहलाया मात्रक सदीश देखे इसी तरह उदा नमबर छे ये उदा नमबर आपका चार्थ सोरी और उदा नमबर पाँच उदा नमबर पाँच क्या गहरा है आपका सदीश दे रखाएं सदीश आपका सदीश दे रखा है ए क्या दे रखा है आई कैप माइनस टू जे कैप आई कैप माइनस टू जे कैप के अनुदिस एक ऐसा सदीश क्यात कीजिए जिसका परिमान साथ इकाई है क्या है साथ इकाई देखे सबसे पहले हम इसका मात्रक सदीश निकालें क्या निकालेंगे मात्रक सदीस सबसे पहले किसका काम करेंगे मात्रक सदीस मात्रक सदीस क्या होता है कैप क्या होता है कैप अभी निकाला था हमने उदर नमबर चार में उदर नमबर चार में क्या निकाला था मात्रक सदीस क्या कहलाता है कैप तो हम इस कोशिन में भी पहले क क्या निकालेंगे मात्रक सदीष कैप तो एक कैप बराबर क्या होता है सदीष में मापांग का भाग देदें सदीष में मापांग का भाग देदें अब निकालें मापांग मापां क्या होता है अंडरूड आई के गुणा का स्क्वेर जे के गुणा का स्क्वेर और के के गुणा का स्क्वेर आई का गुणा कितना है एक यह आई का गुणा कितना है एक एक का स्क्वेर एक जे का गुणा का ओन है माइनस दो माइनस दो का स्क्वार कितना हो गया चार कितने आगे अंडरूट पाँच कितने आगे अंडरूट पाँच अब हमें परशन में क्या गया रहा है कि इसका परिमान साथ इक ही है क्या है इसका परिमाना साथ इक ही है तो इसका मतलब इसको किससे गुणा करना है बट्टा मापां का मान कितना आया अंडरूड पांच तो उत्तर हो गया साथ बट्टा अंडरूड पांच आई कैप साथ माइनस साथ बट्टा अंडरूड पांच आई कैप माइनस सादोनी चौदा सादोनी चौदा चौदा जे कैप बटा अंडरूड पाँच यह आपका जब क्या बोलने हैं अपनको कि उनका परिमाण 7 इकाई है क्या बोलते हैं परिमाण 7 इकाई है इसका मतलब अपनको पहले माद्रक सीष निकालेंगे कैप और कैप को और इंदोनों को बराबर किससे गुणा करेंगे सांद से तो इसने क्यों परस्ण में सांद से क्यों हो education bei में कि परिमान साथ इकाई है इसलिए हमने किस से गुना करेंगे दोनों तरफ साथ से गुना करेंगे इस तरह से आपके उदार नमबर होते हैं पांच कम्प्लीट